नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मीरा देवी, खबर लहरिया से ब्यूरो चीफ। मेरे सो राजनीति रस राय में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, मैं फिर से हाजिर हूं आपके साथ राजनीतिक चर्चा करने के लिए। इस बारी इस चर्चा को छोड़ करके बीच से बिल्कुल भी ना जाइएगा, क्योंकि इस बारी कुछ खास चर्चा होने वाली है। तो आपको बने रहना होगा इस पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। वैसे अगर आप मेरे से राजनीतिक चर्चा के बारे में पूछें तो आने वाला चुनाव विधानसभा 2022 और लोकसभा चुनाव 2024 दोनों को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चाएं हैं। चलिए आगे फिर बात करते हैं। आपको बता दूं कि पिछले महीने यानी अगस्त के महीने में मैं उत्तर प्रदेश के ललितपुर ज़िले और मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ ज़िले से रिपोर्टिंग कर रही थी। लगभग एक हफ्ते मैंने लोगों के बीच में हर रोज़ राजनीतिक चर्चा करी, लोगों से जाना कि आखिरकार उनका कहना क्या है। हर रोज़ इस चर्चा का हिस्सा बनी ताकि लोगों के अंदर का भेद जान सकूं, राज जान सकूं कि आखिरकार लोग राजनीति को लेकर के क्या सोच रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने ये बात करी कि वो केंद्र में सपा को देखना चाहते हैं, राज्य में कांग्रेस की सरकार देखना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों ने कहा कि बीएसपी को वो केंद्र में देखना चाहते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने ऐसी भी बात करी कि वह फिर से योगी और मोदी की सरकार बनना देखना चाहते हैं। आप क्या चाहते हैं, मेरे साथ ज़रूर बताइएगा। अपने मन मुताबिक पार्टी की सरकार बनाने के लिए कार्यकर्ताओं ने एड़ी चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है। ज़मीनी स्तर पर तरह तरह के हथकंडे भी अपना रहे हैं। उनमें से सबसे अहम हथकंडा है वो है एक पार्टी को छोड़ दूसरे पार्टी को ज्वाइन कर लेना अपने स्वार्थ के लिए, ये कि हो सकता है कि उनको कोई पद मिल जाए। इसी तरह से टीकमगढ़ जिले के मोरपारिया गांव के लगभग एक दर्जन से ज़्यादा लोगों ने बीजेपी को छोड़ कांग्रेस को ज्वाइन किया और बोले कि उन्होंने अपने घर की वापसी करी है।
सन बयासी से बीजेपी का कार्यकर्ता रहा। जब कार्यकर्ता है तो काम करते रहे बीजेपी का, जो भी बना। इसके बावजूद भी मुझे कोई भी न तो पद दिया गया, न आज तक कोई पूछ की गई। इस वजह से फिर मैंने कांग्रेस में सदस्यता ग्रहण की है।
यही सोच के कि महंगाई के मारे हम लोग हम लोगों का बसर नहीं हो रहा है, गुजारा नहीं हो रहा है, इसलिए हम लोग मजबूरन कांग्रेस पार्टी को में आए हैं। और पहले भी हमारे बाप दादाओं से चली आ रही कांग्रेस।
खैर, ये मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि ये एक शौक बनता जा रहा है और ये एक आम बात भी हो गई है। ये छोटे नेताओं की बात नहीं है, ये शीर्ष स्तर पर भी ऐसे हो रहा है।
उन लोगों ने कहा कि बीजेपी जो कहती है वो करती नहीं है, उनको उस पार्टी में रह कर के सम्मान नहीं मिला हुआ है। वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं क्योंकि बीजेपी ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया। कब से किसान आंदोलित हैं, उनकी मांगों को पूरा नहीं किया, उन पर लाठियां बरसाई हैं, उनका मान सम्मान नहीं किया हुआ है, तो फिर वो क्यों रहे बीजेपी पार्टी में? और इसी तरह से ललितपुर ज़िले के एक छिल्ला गांव में भी मैं लोगों से मिली, वहाँ के लोगों ने तो कहा कि भैया कुछ भी हो जाए लेकिन वो बीजेपी को ही सरकार देखना चाहते हैं।
आज तक जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं उनमें हमारे गांव से बीजेपी ही जीतती आ रही है और आगे उम्मीद भी है कि वही जीतेगी।
यहाँ पे दो दो पार्टियों में होगा, भाजपा और बी ये सपा। ये भाजपा में कोई किसी प्रकार का वो नहीं जातिवाद नहीं है, इसलिए इसमें तमाम जाति जुड़ जाती हैं।
भैया बांदा या मायने में बिल्कुल भी कम नहीं है। या से <laughs> जितना मैं अब तक मैं समझ पाई हूँ तो बांदा बहुत आगे है। पहेली नहीं बुझा रही हूँ, मुद्दा बता रही हूँ। ये कि बांदा के बहुत ही जाने माने और चहेते कांग्रेसी नेता स्वर्गीय कुंवर विवेक सिंह की पत्नी मंजुला विवेक सिंह ने अभी हाल में ही सपा ज्वाइन कर ली और सपा ज्वाइन करते ही मानो बांदा की राजनीति में भूचाल आ गया हो। सोशल मीडिया में ऐसा विरोध, इतनी ज़्यादा चर्चाएं व्यक्तिगत रूप से भी और पार्टीगत रूप से। ऐसा क्या उन्होंने कर दिया भैया? पार्टी ही तो बदल ली है और भी नेताओं ने भी बदली है। खैर, आगे बढ़ते हुए मैंने जहाँ तक इसमें जाना है, समझा है, लोगों की बातचीत से और चर्चाओं से ये समझ में आया है कि कहा जा रहा है कि अगर सपा पार्टी ने मंजुला विवेक सिंह को टिकट दे दिया तो फिर बांदा में इनको हरा पाना किसी भी पार्टी के बस की बात नहीं है। खैर, ये तो एक ऐसा विषय है जिस पर लोगों ने इतनी चर्चाएं करी। अब हमें इस बात को प्रूफ करने के लिए इंतज़ार करना होगा चुनाव का, चुनाव नतीजे का, फिर ही हम कह पाएंगे कि ये बात कितनी सच निकली, कितनी खरी निकली। तो साथियों, इन्हीं सवालों और विचारों के साथ मैं लेती हूँ विदा। अगली बारी मैं फिर आऊँगी एक नए मुद्दे के साथ, लेकिन जाने से पहले आपसे ये ज़रूर कहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बारी शो को देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि हर खबरें हमारे आपको मिल सकें। अगर आप बेल आइकन को दबाएंगे तो ज़रूर से नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगा आप तक और आपको मिल जाएंगी हर वीडियो। तो आप कमेंट करके भी बताइए कि आपको ये शो कैसे लगा, और अगर आपको शो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ, अपने चहेतों के साथ आप शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए फिर अभी के लिए बस इतना ही, चलती हूँ, नमस्कार।
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।